नमस्कार, हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर जलंधर के दमोरिया पुल के नस्दीक एक व्यक्ती की लाश मिलने से फैली संसनी नहीं हो पाई पहचान जलंधर के संतोकपुरा के नस्दीक एक केंटर और स्कॉर्पियो गाड़ी में हुई भीशन टककर दो लोग हुए घायर अमरित सर गुर्दासपूर के गाओं पाहाडा में एक भट्टा मालिक से बंदुआ गरी परिवार को छुड़वाया गया जिलाधीश गुर्दासपूर ने की कारेवाई और अब हल्चल विस्तार से जलंधर के थाना रामा मंडी के अंतरगत आते इलाके दमोरिया पुल सुविधा सेंटर के पास एक व्यक्ति की अर्ध नगन लाश मिलने से संसनी फैल गई हालांकि ये हत्या है या फिर आत्म हत्या ये स्पष्ट नहीं हो पाया है और अभी तक व्यक्ति की पहचान नहीं हो पाई है इस बावत ASI ने बताया कि साड़े साथ और आठ बजे के करीब उन्हें सूचना मिली थी कि व्यक्ति की अर्ध नगन हालत में लाश खंबे से पायजा लिया लेकिन शब के पास से कोई दस्तावेज भी बरामद नहीं हुआ और ना ही आसपास कोई समान बरामद हुआ है जिसे व्यक्ति की पहचान नहीं हो सकी फिलहाल ये आत्म हत्या है या फिर हत्या इसकी भी जांच की जा रही है जालंधर से पंकज शर्मा की चौन में विदाखे नहीं कोई कोई सुप्ते ही बंदघर लागें बले बासेंटेंगें कोई खड़ा अगने कोई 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 सब्सक्री कामरेटि लागें इस ते के पेक फिलहां सब्सक्राइब को जब कृस्वाइब शुक्त देखनेंगे इस जालनधर नहीं कोई इतर के लंबा पिंट से किशनपुरा रोड पर संतोक पुरा के पास केंटर और स्कॉर्पियो गाड़ी में भयानक टककर हो गई टककर इतनी जबरदस्त थी कि स्कॉर्पियो गाड़ी बुरी तरह से शतीगरस्त हो गई वहीं इस घटना के दौरान लोग भी घायल हुए हैं घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई और सब भी घायलों को इलाज के लिए एम्बुलेंस के जरिये अस्पताल में पहुंचा आया गया। फिलाल मामले की जांच चल रही है। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट और कि रिए पंजाव हो जाली ड़ी सामने रहें लम्मा प्रेंटो वेशन द्राइब होुट तो इसकार्प जो शीटेश चोन लगी यो देड़ी कर दिजा आखी आटी तो इसर्था उस्पता हुने आईसी बूंट अपने जो जोडा सुपार के दाखुचा देख देगे जो अम्रित सर गुर्दासपुर के गाओं पहाडा में एक भट्टा मालिक की ओर से गरीब परिवार को बंधुआ मजदूर बना कर काम करवाने का मामला सामने आया है भटा मालिक की ओर से गरीब बंद्वा परिवार पर जुल्म भी किया गए और ये सब भटा मालिक ने अपने उंचे रुत्बे के चल दे किया आपको बता दें कि सरकार की ओर से बंद्वा मजदूरी के खिलाफ बंद्वा मजदूरी प्रथा निवारन एक्ट 1976 में लाया गया था जिसके चलते किसी को भी बंदुआ मजदूरी नहीं करवाई जा सकती अगर कोई ऐसा करता है तो उसके खिलाफ सक्त कानूनी कारेवाई की जाती है लेकिन इस भट्टा मालिक को कानून का कोई डर नहीं तो वहीं भट्टा मालिक के जुल्म से तंग आकर गरी परिवार ने गुर्दासपूर प्रशासन से इनसाफ की गुहार लगाई जिसके बाद जिलाधीश गुर्दासपूर की ओर से भट्टा मालिक के खिलाफ कारेवाई करते हुए इन बंदुआ मजदूर परिवारों को भट्टे से रिया करवाया गया अमरित सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पाई पाई बेपर देखे लिए इसमर बरसासमाच के लिए पर है भट्टे भट्टे से बोड़े लिए पाई ना काम कराया आट अट उन्हार प्रटे से लिएफuse काठे साथरीश रिस्ता ने बाई पाई पाई आको कामा कराया है कि नहीं प्राइब चाहने में प्राइब आदे के निजम वह जो पाई इन्ठाह 2 प्राइब टीज दो फीटी तो प्राइब डॉटरो गड़ी बार गेर ज्टी बंढ़ गट टी जा तो फ्राइब वाई जो तो बंढ़ना करें अग्र जो पाई ले उत्य ते कि नो को पुद्धनी साफिक बार नेगे यह लेऊ थे लादे वह जना चन्दे पाद थे सब्सक्राइब कर दिए और नुट झारवाइद इस रहा हुत कि अपना काम करूंगे तो पढ़ा जान जड़ा तो पजिये हैं तो पठागे से लागा एक पठागे तो गोरे गोरा वाज़ा करके था उन्हें पठा सारी एक अपने सर गरदास पूरेज करो लागे गया है काम कर थे लागे तो लागे मैं अर्पी सारव कर रहा जान मतली जड़ाण गरे reverse टापतेज़गानों दाड़ी सार मालक ने बताने की कीता है और फज़ एक मुंचिय कार फ्रीशा ओ सार दादे गैंस्टर गैंस्टर हो शच्रा ना तर्ग लेगा है तो ती जुअ गया जाने कर रहे रहें कर दोना जाने हहां पचिे कर दोना जी साराण जी मृदू हम आटान पाड़ा पेंड जड़ा गर्दासपुर्वेच पठेदे फस्या जो सानु बदुवा बनागे रख्या होया प्रवारानू इन्ना ने दिस्ती साब डिव्टी कमिशनर गर्दासपुरा जीवड़ पाठिक जी उन्ना दे कोड़ेना अप्लिकेशन लाइपी सानु सार फून किता जी लेवरन सपेट्र साब जी किया गिता है उन्ना ग्रीव जल्थ परवाराना एंदा जी से वाज के चार मिटते और होई थे बंदुवा भाव मी दूरानों शड़ा के पेज दता आया उस्तो बाद आदमी पूंचे नहीं या उत्तो बाद दो आदमी जड़ेय हम भड़ाकिता गया आया पटामालको और जो के है मुशी जमेदार वन्नों दात्रां देना नाल हम भड़ाकार के यह दो आदमी जो है रहाईल मलकी दे दो आगे पाज्याए और इननने आन के चार मिटते बाद पूंचे ने बाद कि परवार जोटे बच्चे कुसांदी ब पुल्स करोंदे वीज़ों पैसे देजू साथे भाभशेज देदाने ताड़ीया जनानिया ज्यां देना लेवरंस पैटर साथ जो फून नहीं क्या करें हो जी असी मांग करते हैं पिए जो दलता नहीं हो रहा है हर पछ्छा मजदूर बना के काम की दा जह प्रवासी जो शत्तिसगारतों जूपी बिहार दुआंदे उन्ना नामी यही विकतरा कीता जालता है हर आदमे आना है अजे भी रीतरवार चालता है जो सदियां तो चालता है आया है यह साथे गरीबान लोग कानू सीरी मजदूर बनानें दे बंदुआ ते जहाँ पठे आरे मजदूर अधे बनागे कोट मार कार दे पैसे अमनि टे और ना कोड़ों पांट पांट फैया चालता है पेश नोग तरह तो लिए कि देगे किसे नुछ बंदुआ नीपना है आजांता पेश की देगे आंधे स्दे काम दो पगार होल्सेया काम नहीं कर साकते तुई एना नों बंद नवजोद सिंग सिध्धु की रियाई पर बीवी राजेंदर कौर भतल का बड़ा बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि वे नवजोद सिंग सिध्धु की रियाई पर उनका स्वागत करती है नियम के तहट तो नवजोद सिंग सिध्धु को एक महीने पहले रिया कर देना चाहिए था लेकिन वहीं दूसरी तरफ उनकी पत्नी भी गंभीर बीमारी से पेड़ित थी इसके चलते ही उनकी रियाई बनती थी उन्होंने कहा कि जो भी पार्टी हाई कमार नवजोद सिंग सिध्धु को जिम्मेदारी सौपेगा नवजोद सिंग सिध्धु को उसे निभाना चाहिए वहीं उन्होंने कहा कि फास्ट्रेक कोट से ज्यादा तेजी भाजपा द्वारा राहुल गांधी पर फैसला लिया जा रहा है संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट कर देख़ाया काना, मामशन का सब्सके फट्रेके ढ़का जाने से मेशना, कर दोगया करो, भी भी थोड़ी बिमार सी कराते है, वहाच है और बपरेशन भी कर देका देख़ कर दे谦ेने, का आजहान कर देख़ी हों लिए जबारा आके पार्टी हाय कमाणर ने सा दिखना कि की जुम्निभरी देनी है जो जुम्हे बारी पार्टी दिए और फेंडर हां जिए पर तोनी चाहें दिए तरह कॉंगर्स ते बिच जिन में तस्वीरां आरी हैं कि उत्थे तड़्यां देविच जड़ा कॉंगर्स निकास बज़े की जड़ी कॉंगर्स अलग लग तड़्यां देविच बंदी नहीं कई सकते एक बखरी लाइकिंग हुंदी है कि कोई लीडर जादा लाई कर लेथे आप सारे मैठ्यां अड़ाड कोई पगांज बैठ्यां कोई अपना बिना पाकतोवा दूज्जे अबर हाँ था जिकटे ना इस करके रूप बखरे बखरे हुंदेने लाइकिंग लीडरा ने बखरे बखरे हुंदी है कोई तड़ेनिंग कांगर्स पिल्कुल एक जोटते कमुट है तियां कि यह रहुल गांदी जी टार्गेट किता गया कांगें टार्गेट किता गया ओधी निंद्या करन वास्ते आज जसी सारे ने मीटिंग बलाई है ते क्योंके सबीदा आन ते देश नों बचाउन लेई मेशा कांगर्स ने पहला रो देश भी बिचाउन है सभी दान भी बिचाउन है तो दोनों सरकारां दी फेलियोर लग दी है इनी नाकाबल सरकारां ने आट सो बंदाला के फड़या ने गया एक इंसान अजे तकर भी और एदे विच भी एजे समझ नहीं हो दा लोका नो क्लारिटी नी कि ए ड्रामे यह जाए निनौ इनौ पढ़ाए जरो हाँ ओड़े को अजी वड़े जन आजया ने आजी फड़े जारना होता जिस तिन तो पहला तो आया है किसे बंदे दे कोई विचार होसकते जादी और एक इनौ अपने बिचारां दे गल करना हर्दी हो अबने मांझ ओना जादी है ज तो जोग से नहीं हुंदे जा जाएं अवह नोग का निवार जीता है असी हमेशा है कर दे रहे हां कि बतौर सिख बतौर हिंदू बतौर इंसान बतौर कुछ भी कोई बंदा के सिंधा इस्था पनी पापना राखे ताहीं असी लोग के तौर पामत्र कहने हैं लेकन ऐस्तरा अगल ना किती जावे ओन अग्साम देजी देवे जाड़ा आमन पंग होवे हैं। वो देते हैं मेशा सी पहरा देते हैं। फंजाबे हलाद किस तरह निए जिस तरह पनाफ किजाव में लगाता रड़ टेकी होई हैं। अधू मारे हलाद का देख नजर नहीं आए। ते चाहिए उसकी माने चाहिए नहीं उसमेट सारे पास्यातों आइना माड़ा हाल असी कदी सरकार देख्या नहीं जिनना अज वीक कम जोर ते लगदा ही नहीं को सरकार नहीं दी चीज हैं। विवी पंजाब सरकार ने काल 15 है पर एक जड़ा 100% गड़ा हमारी परसाती मोचल नहीं लेके होया है। ते ठाट सोर परेज़ा ते तो पचलतर पसेंट आगानू है। कितरा देख्यदा इननने एलान किता है। अजिता कागज़ाची होया है। ग्राउंड ते जे कुछ देखनों मिलिया नहीं। बालके अनना पारी प्यानक नकसान जड़ा होया है। एदे विच देना चाहिए लासी के गड़ावरियां तो होनिया है। ते लेकन कुछ ना कुछ जिनियां है। पची के प्रसेंट पहला देदे लोग कानू। ताके इमीजेट समर समौन बासते है। क्योंकि जिनना आच रही होते सी दिल रुट आ हुंदा है। टबर रो रहे ने। मुश्क लांच ने। वजग कोई साधन लेकर ने करना है। इसे भी सरकार मालिक ऑज लेक से जग जा नियूर्फें मेशच कड़ना है। मयुक्रम महा पाफ्टिकत्ड पहाए। मैं बतौर मुख्म अनत्री जो सरकार में मैं असूब है थे फैसरे Nuclear लेने सी ओदो मैं ऐसे करके भीमा जड़ी स्कीम सी किसान लई ते मजदूर लई जड़ाइगा उन्हा पास्ते सी रख्यासिगा आके किसी इंशुरेंस क्रामा के सरकारी कर्चे थे प्राइब इट बंदे निया दे जिए विचो कर्चा कर्चा कर्सा दे असी जड़े छोटा किसान है सब्सक्राइब पंजाब सरकार की ओर से एक अप्रैल से गेहूं की सरकारी खरीद शुरू करने के दिशा निर्देश जारी किये गए थे लेकिन पंजाब की मंडियों में गेहूं अभी तक नहीं पहुंची क्यूंकि बीते दिनों कुद्रती प्रकोप के चलते खेतों में खड़ी गेहूं गीली होने के कारण किसान अपनी गेहूं की फसल मंडियों में लेकर नहीं पहुंचे अगर बात की जाए एशिया के दूसरे नंबर पर जानी जाती नाभा की अनाज मंडी की तो यहां भी गेहूं का एक भी दाना नहीं पहुंचा नाभा आर्थी एसोसेशन के प्रधान सुरिंदर गुपता ने कहा कि बारिश के कारण इस बार मंडी खाली है और अब मंडी में गेहूं दस दिन के बाद ही आएगा वो भी अगर मौसम ठीक रहा तो ही आएगा इस मौके पर नाभा मार्किट कमेटी के सुपरवाइजर गुर्मानक सिंग ने कहा कि मंडियों में पुकता इंतजाम किये गाए हैं इस बार गेहूं का सीजन देर से शुरू होगा नाभा से हलचल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट अब भाष्टी वजया लाइट पानी गाव जाव जाव परवंध ऑड़ इसे चीजी बंडी कोई कमें नी तो है इसेशन वल्लों भी जिन्ने से परवंध कर साकर देते अपने ब्रहादे ओ भी साध्य पूरे ने परसाथन वल्लों किसे चीजी कोई कमें इस तरह मनें पाने देखो जडी कुदर्ती क्रोपी आए एक किसे देबादा कामता है नहीं एक प्रमेश्चर रहता है एविच्छ जिमीदार दा बहुत बड़ा लक्सान होया है जीदी परपाई जिमीदार नो करनी बहुत ऑक्कियों जिदे है क्यों तिन चार सीजन होगे लगा तार जिमीद बहुत आश्र पैर है आए सीजन कोई नो कोई आफ उदर की पैजिंगी है जेड़ा मंटी जेड़ा लेट है कम वो मौसुंदे डिपेंड करता है जिए आज जिदे सावना जिमीदावी 10-15 दिन लेट हो गया बाकी वे रग्ये कि में मौसम साथ दिन दा उदे सावना मौसम सीजन दा पता लगो विकी में कि में चल दूगा चाड़ी कापी कट हुआ तुसी का सार जींगा आड़ी कम कर देको तिन चार सीजन दो है चार दे बहुत आश्र पैर है आए साल कोई कोई कुदर की आफ ता जिन दिया है एत की वी ओ आफ तागी तेको पची प्रसेंट दा ऑख तुका चार चार कट हंदा साथ डानमान है और कटूगा तुका अप बरसात कारन सीजन थोड़ा लेट है जी लगदा कि एक दो दिना विच कंक हो इस स्टा अगैं और किस तरह वी बहां निए ताइख देना जी कंक कदी बड़ा है इस्तरह परवंद के लिए नेग तर बिजली पाणी दाहर तरण सपाई दा परवंद कंप्लीट हो चके जिए इस वर इसमें काणक नीच्चे के दिया उतना डैमेज भी काणका हाँ बेलकुल जी बारिशकार ने जो नक्सान होया हुदा थोड़ा नक्सानता हो नहीं है ते दाना भी श्रिंक होना ते काली भी हो संग्रूर के लहरा गागा के कई गाओं में भारी मात्रा में ओलावरिष्टी हुई लहरा गागा के गाओं हेरियाओ और डसका में तो ओलावरिष्टी की तस्वीरें दिल को जख जो देने वाली थी जिसके साथ किसानों की गेहों की फसल बिलकुल बर्बाद हो गई यहां तक की मवेश्यों के लिए खेत में खड़ा चारा तक नहीं बचा किसानों ने रोते हुए कहा कि वे बिलकुल बर्बाद हो गए हैं खेत में एक भी दाना गेहूं का नहीं रहा। सरकार जल्द से जल्द स्पेशल गिर्दावरी कर उनके फसल के हुए नुकसान की भरपाई करें। संगरूट से हलचल के लिए जसवीर मान की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब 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 कंश सान दी कि सारी वासल तबाई होगी तकति परसेंट to πिचेतर पसेंट तक होगी अब्धार बाझ पूरी तबाई होगी हमलनो पंद्र अचय हजार भी है अरगे त्र कल कीया के जारि अमरिस्तर में पिछले कुछ दिनों से हो रही बरसात के कारण मौसम में तबदीली आई है और लोगों को गर्मी से बड़ी रहत मिली है विशेश तोर पर छुटियां मनाने के लिए बाहर से आ रहे सैलानियों के लिए इस समय शिमला जैसा माहौल बना हुआ है लेकिन अगर बात की जाए देश के अंदर किसानों की त तरह पाली हुई फसल बरसात के कारण तबाह हो गई है किसानों को इस फसल से जो आमदनी होने की आस्थी इस पर पानी फिर गया है और लगातार हो रही बरसात के कारण किसानों के चेहरे मुर्जात गए हैं तो वहीं लोगों का कहना था कि लगातार बरसात होने के कारण उ अमरिद सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट हलकी हलकी बिए बारीश बहुत ज्यादा वहाँ नग्सान नहीं नुख्सान हो रहा है जिसने काफी है बरसाथ करके विए वाइद माइदा है निकलता तेमर दुकाना नएगत नुख्सान अगए ने चेचे मीने लागे फचला वाइने नहीं पैसे वट रहे ते उनना बहुंत सरकार नोपील करेंगे कि किसाना दा साथ देन जिन आधा जो नुक्सान होया उनना दी पर पाई किती जाए ते अशी वी अपने किसान प्रावदें आलकलोते हैं वाद तो वाद जो हैग कासी सपोर्ड करनी थे हैं सर्क्सानना वास थे नक्सान देई है पुतावार कूं पाली फसल जड़ी है ऐस टैम बिलकुल नश्ट हो चुकी खराब दूत हो चुकी है बाती मौसम ठंडा होन करके चलो लोग को आज में मिन्ट कर रहे हैं देकने क्सानना वास थे बहुत मार करना चाहिए था मौसम ता किना करना कि मौसम ता ठीक है मौसम ते सलानियां वास्ते सही है टूरस्ट वास्ते भी अपना ठंडा मौसम है अजवाइमेंट कर रहे हैं लेकान सानना नहीं मारा हो गया